Good morning, I am Ravika from SIMT Nakodar. बच्चे, हमने जो आज का टॉपिक कर रहे थे मर्केंटाइल का, वो हम कर रहे थे माइनर agreement. ठीक है, तो माइनर agreement में हमने अभी तक ये किया था, ये जो agreement होता है ये वॉइड होता है जब ये बनाया जाता है, और माइनर अगर ये इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कोई भी बेनिफिट लेता है तो उसे जो है हम नहीं बोल सकते कि वो बेनिफिट जो है वो रिटर्न करे। ठीक है, वो जो है प्रॉमिसी होता है या फिर वो जो है बेनिफिशरी हो सकता है, उसका जो agreement है वो रेटिफाई नहीं किया जाएगा उसके द्वारा, चाहे वो अपनी जो है मेजॉरिटी या एज ऑफ मेजॉरिटी जो है वो ले सकता है। ठीक है, लेकिन उसके बाद भी उसे जो है agreement रेटिफाई करने के लिए नहीं कहा जा सकता। ठीक है, नेक्स्ट जो है अगर जब वो रिसीव करता है कोई भी बेनिफिट, ठीक है, अंडर अ वॉइड agreement, ठीक है, तो हम उसे जो है आस्क नहीं कर सकते कि उसने कंपनसेट करना है या उसके लिए जो है वो पे करना है। नेक्स्ट हमने आज जो है यहाँ से स्टार्ट करना था। सबसे पहले जो है वो क्या करेगा, he can always plead minority. ठीक है, वो जो है मीन्स माइनॉरिटी में है, अगर जब वो फ्रॉडलेंट रिप्रेजेंटेशन करता है माइनर के द्वारा तो कोई भी स्टेट डिफरेंस जो है वो उसके स्टेटस में नहीं आएगा और ये जो है कॉन्ट्रैक्ट ये वॉइड ही रहेगा, यानी कि इसकी कोई भी वैल्यू जो है वो नहीं मानी जाएगी। ठीक है, यहाँ पे कोई भी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जो है कॉन्ट्रैक्ट में अगर जो कही गई है करने के लिए तो और वो उसमें एंटर हो गया है तो ये वॉइड है, तो इसलिए जो है उसके ऊपर ये धारा नहीं बनती कि वो उसे परफॉर्म करेगा, चाहे उसने जो है अनजाने में उस आ, जो agreement है उसको साइन किया है, क्योंकि वो जो agreement था जब वो बनाया गया वो वॉइड था। वो इसलिए वॉइड था क्योंकि इसमें जो था पर्सन वो क्या है अंडर the age है, तो उसे हम जो है अनसाउंड माइंड का नहीं मानेंगे या हम ये नहीं माने कि वो, वो जो पर्सन है वो मेंटली स्टेबल है। He can not enter into a contract of partnership. उसके बाद वो ये कहता है कि वो जो है एंटर नहीं हो सकता किसमें, कॉन्ट्रैक्ट में जो कि पार्टनरशिप का होता है। माइनर जो होता है वो अपने कंसेंट के साथ या जो है सारे के सारे पार्टनर्स जो होते हैं उनके साथ जो है एडमिट करता है कि बेनिफिट कि उसका एग्जिस्टिंग पार्टनरशिप का जो है वो क्या है। ठीक है, अगर ये वो एंटर नहीं हुआ है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ पार्टनरशिप में और एक माइनर जो है वो कंसेंट में है सारे पार्टनर के साथ कि उसमें एडमिट किया जाएगा बेनिफिट में उसके एग्जिस्टिंग पार्टनरशिप में तो वो जो है कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं हो सकता, ये भी वॉइड ही होगा। और बोलते हम उसे इंसॉल्वेंट भी एडजस्ट नहीं कर सकते। वो होता है लाइबल किसके लिए? जो नेसेसिटीज़ होती हैं या जिन्हें हमने सप्लाई करना है या नेसेसरी सर्विसेज देनी है। अब माइनर जो है वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो सकता है जहाँ पे उसकी अप्रेंटिसशिप होती है या उसको हम ट्रेनिंग देते हैं या इंस्ट्रक्शन देते हैं एक स्पेशल आर्ट या एजुकेशन में, ठीक है। उसे जो है अलाउ किया जाता है क्योंकि वो बेनिफिट जो है वो उसको अलाउ किए जा सकते हैं। ये हम उसे इसलिए अलाउ कर रहे हैं क्योंकि ये उसके बेनिफिशियल के लिए। ऑब्वियसली अगर जो कोई पर्सन जो है एजुकेटेड हो रहा है तो ये उसको जो है सोचने समझने की क्षमता प्रदान कर रहा है, लेकिन साथ ही साथ ये उसके हित में भी है, ठीक है। और बोलते वो जो है एजेंट नहीं हो सकता किसी भी कंपनी का। तो बोलते माइनर जो है वो एक्ट कर माइनर जो है वो एक्ट कर सकता है एज अ एजेंट, लेकिन वो पर्सनली लाइबल नहीं होगा, ठीक है। लेकिन वो प्रिंसिपल भी नहीं होगा। प्रिंसिपल मीन्स वो मेन मास्टर होता है, वो भी वो नहीं होगा। वो एजेंट हो सकता है लेकिन वो प्रिंसिपल नहीं होगा। उसके पेरेंट्स गार्डियंस जो होते हैं वो लाइबल नहीं होते अगर जो उसने कोई कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर किया है, क्योंकि माइनर के पेरेंट गार्डियन जो हैं वो लाइबल नहीं है। और क्योंकि ब्रीच जो है ये कॉन्ट्रैक्ट का है कि हम वैसे ही बात करते हैं कि अगर किसी पर्सन ने कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करना है तो उसे जो है एटीन इयर्स का या उससे अबव होना चाहिए। बोलते माइनर जो होते हैं वो लाइबल होते हैं इन टॉट। अगर जब वो कोई टॉट का मतलब है जब वो कोई चीज़ गलत करते हैं, जैसे मान लो वो बम फेंक रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं, दंगे फैला रहे हैं, तो इस केस में माइनर जो है लाइबल है, क्योंकि उसे पता है कि लड़ाई झगड़ा जो है वो गलत है। और अगर जो वो रोड पे करते हैं या किसी को नुकसान पहुंचा रहे हैं तो ये चीज़ जो है ये गलत मानी जाएगी और इसके लिए वो लाइबल होंगे। अब बोलते जो माइनर होता है वो कभी भी शेयर होल्डर नहीं बन सकता कंपनी को, एक्सेप्ट जब शेयर्स जो हैं उसने फुली पे किए हैं या उसके द्वारा ट्रांसफ़र किए गए हैं। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिसमें कि हमारा जो माइनर है ये वो agreement कर सकता है और नहीं भी कर सकता, और किस किस केसेस में जो है वो क्या है लाइबल है। अगर जो बच्चे आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स तो आप पूछ सकते हैं। Thank you class.